आइए हम लोग देखते हैं अब भारत में राष्ट्रवाद का सेट नंबर थ्री। इसके पहले हम लोग set-1 और set-2 जो है देख गए हैं। यदि आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जल्द से जल्द देखिए, उसमें बहुत ही अच्छे-अच्छे प्रश्नों को शामिल किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग आज का पहला प्रश्न। देखिएगा, पहला प्रश्न है, वेदों की ओर लौटो का नारा कौन दिए थे? स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस या रविंद्रनाथ टैगोर। देखिएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही है, स्वामी दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना कब और किसने की? ऑप्शन है 1830 राधाकांत, 1875 दयानंद सरस्वती, 1872 रविंद्रनाथ टैगोर या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा, यहाँ जो राइट आंसर होगा 1875 Dayanand Saraswati, B number option सही है। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, निम्न में किन्हें लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है? देखिएगा, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल या इनमें सभी। देखिएगा, लाल जो है लाला लाजपत राय को बोला जाता है, बाल बिपिन चंद्र पाल को बोला जाता है और, अ, सॉरी, बाल जो है बाल गंगाधर तिलक को और पाल जो है बिपिन चंद्र पाल को बोला जाता है। इस तरह से हम लोग का जो आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, इनमें सभी। नेक्स्ट देखेंगे, स्वराज पार्टी का प्रथम सम्मेलन कब और कहाँ हुआ था? 1923 इलाहाबाद, 1920 लखनऊ, अठारह उन्नीस सौ इक्कीस कानपुर या 1926 मथुरा। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, 1923 इलाहाबाद। नेक्स्ट देखेंगे, आर्य समाज की स्थापना कहाँ की गई थी? कोलकाता, मुंबई, मद्रास या वाराणसी। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, आर्य समाज की स्थापना मुंबई में की गई थी। नेक्स्ट देखिए, बंगाल विभाजन कब और किसने किया था? ऑप्शन है 1905 लॉर्ड कर्जन, 1903 लॉर्ड मिंटो, 1911 लॉर्ड कैनिंग या 1904 लॉर्ड लिटन।
देखिएगा, बंगाल विभाजन जो है 1905 में लॉर्ड कर्जन ने किया था। ए नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिएगा, बंगाल विभाजन कब और किसने वापस ले लिया? 1911 लॉर्ड कर्जन, 1905 लॉर्ड कैनिंग, 1911 लॉर्ड हार्डिंग या 1915 लॉर्ड माउंटबेटन। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, 1911 लॉर्ड हार्डिंग। नेक्स्ट देखिएगा, Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh की स्थापना कब और किसने की? ऑप्शन है 1877 अब्दुल गफ्फार खान, 1877 सर सैयद अहमद खां, 1875 मोहम्मद अली जिन्ना या इनमें से कोई नहीं। देखिए, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, 1877 सर सैयद अहमद खां। नेक्स्ट देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, व्योम व्योमेश चंद्र बनर्जी या ए ओ ह्यूम। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, ए ओ ह्यूम, ये एक अंग्रेज अधिकारी थे। नेक्स्ट देखेंगे, गांधी इरविन पैक्ट कहाँ हुआ था? कोलकाता, बंगलौर, मुंबई या दिल्ली? देखिए, गांधी इरविन पैक्ट जो है दिल्ली में हुआ था गांधी और इरविन के बीच। इसे गांधी इरविन पैक्ट या दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, लाल कुर्ती नामक स्वयंसेवी संस्था किसने बनाई थी? गांधी जी, राजेंद्र प्रसाद, खान अब्दुल गफ्फार खान, मोतीलाल नेहरू। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा लाल कुर्ती नामक स्वयंसेवी संस्था खान अब्दुल गफ्फार खान बनाए थे। सी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिए, महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन के क्या कारण थे? खिलाफत का मुद्दा, जालियांवाला बाग हत्याकांड में न्याय प्राप्त करना, स्वराज की प्राप्ति या इनमें सभी। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, इनमें सभी। नेक्स्ट देखिए, जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने अंग्रेजों की कौन सी उपाधि लौटा दी? कैसर ए हिंद, नाइट, सर हिंद या इनमें कोई नहीं। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, नाइट की उपाधि तथा सर की उपाधि जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने इस घटना के बाद अंग्रेजों को लौटा दी। नेक्स्ट देखिएगा, जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में गांधी जी ने कौन सी उपाधि वापस लौटा दी? ऑप्शन है नाइट, कैसर ए हिंद, दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, कैसर ए हिंद। नेक्स्ट देखेंगे, जालियांवाला बाग में सभा कर रहे लोगों पर गोली चलाने का निर्देश किसने दिया? ऑप्शन है general Rowlatt, general O'Dwyer, Lord Canning या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, जनरल ओडायर जो है जालियांवाला बाग में सभा कर रहे लोगों पर गोली जो है चलाने का निर्देश दिया था। जालियांवाला बाग कहाँ है? पंजाब के अमृतसर में। नेक्स्ट देखेंगे, अगला क्वेश्चन बोल रहा है गांधी जी अपना दांडी मार्च कब शुरू किए? 12 मार्च 1930, 22 मार्च 1929, 20 मार्च 1931 या 10 मार्च 1932। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, 12 मार्च 1930। नेक्स्ट देखिएगा, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन हैं? रविंद्रनाथ टैगोर, दयानंद सरस्वती, मदन मोहन मालवीय या अरविंद घोष। देखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही है, दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट देखेंगे, स्वामी दयानंद सरस्वती हो गया। देखिएगा अगला क्वेश्चन है, वंदे मातरम के लेखक कौन हैं? रविंद्रनाथ टैगोर, अरविंद घोष, बंकिम चंद्र चटर्जी या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, Bankim Chandra Chatterjee. C number option सही है। नेक्स्ट देखेंगे, राष्ट्रगान के राष्ट्रगान जन गण मन के रचनाकार कौन हैं? रविंद्रनाथ टैगोर, मुंशी प्रेमचंद्र, विवेकानंद या इकबाल। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट देखिएगा, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित किया था? श्रीरंगपट्टम, कांची, बंगलोर या मैसूर। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, श्रीरंगपट्टम। नेक्स्ट देखेंगे, हिंदू महासभा की स्थापना किसने की? गोपाल कृष्ण गोखले, दयानंद सरस्वती, मदन मोहन मालवीय या राजा राम मोहन राय? देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा, हिंदू महासभा की स्थापना मदन मोहन मालवीय ने की। सी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिएगा, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906, 1905, 1904 या 1911? बताइए। इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, 1906। नेक्स्ट देखेंगे, असहयोग आंदोलन कब शुरू किया गया? 1918, 1919, 1920 या 1922? देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, 1920। नेक्स्ट देखेंगे, असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने कब वापस ले लिया? 1920, 1921, 1922 या 1923? देखिएगा, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को 1922 में वापस ले लिया। सी नंबर ऑप्शन सही है। चौरा चौरी कांड के बाद, चौरी चौरा कांड के बाद जो गोरखपुर में हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे, राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया? देखिएगा, मुंबई, कोलकाता, लखनऊ या दिल्ली? बताइए। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, कोलकाता। कोलकाता के अधिवेशन में जो अठारह सौ छियानवे हुआ में हुआ था, वहाँ पे पहली बार राष्ट्रीय गीत को गाया गया कांग्रेस के अधिवेशन में। नेक्स्ट देखेंगे, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ से लिया गया है? ऑप्शन है नील दर्पण, हरिजन, आनंद मठ या गोदान। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखेंगे, गांधी जी ने किस घटना से दुखी होकर असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया? लाहौर कांड, काकोरी कांड, जालियांवाला बाग हत्याकांड या चौरी चौरा कांड? देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, चौरी चौरा कांड। नेक्स्ट देखेंगे, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? अरविंद घोष, रविंद्रनाथ टैगोर, बाल गंगाधर तिलक या गोपाल कृष्ण गोखले? देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट देखिएगा, किस आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिए थे? ऑप्शन है असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन या चंपारण आंदोलन।
देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, भारत छोड़ो आंदोलन। नेक्स्ट देखेंगे, गांधी जी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल, रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस या लॉर्ड माउंटबेटन। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, विंस्टन चर्चिल। नेक्स्ट देखेंगे, साइमन कमीशन भारत कब आया? तीन फरवरी उन्नीस सौ, सॉरी, तीन फरवरी उन्नीस सौ उनतीस मुंबई, पाँच फरवरी उन्नीस सौ तीस कोलकाता, आठ मार्च उन्नीस सौ पैंतीस दिल्ली या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, तीन फरवरी उन्नीस सौ उनतीस को साइमन कमीशन भारत आया था। कहाँ? मुंबई, जिसका भारतीयों ने कड़ा विरोध किया और वो वापस चले गए। नेक्स्ट देखेंगे, साइमन कमीशन में कितने सदस्य थे? सात, आठ, नौ या दस। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, साइमन कमीशन में सात सदस्य थे, जिसमें एक भी भारतीयों को शामिल नहीं किया गया था, इसी बात का विरोध हो रहा था। नेक्स्ट देखेंगे, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किए? ऑप्शन है उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ तीस या उन्नीस सौ पैंतीस। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, उन्नीस सौ तीस। नेक्स्ट देखेंगे, जालियांवाला बाग में सभा क्यों बुलाई गई थी? ऑप्शन है रौलट एक्ट के विरोध में, डॉक्टर सत्यपाल की रिहाई के लिए, अगला ऑप्शन है सैफुद्दीन किचलू की रिहाई के लिए या इनमें सभी। देखिएगा, इसका राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, इनमें सभी। नेक्स्ट देखेंगे, किस कानून को काला कानून के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है vernacular press act, Rowlatt act या दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, रौलट एक्ट को काला कानून के नाम से, ब्लैक एक्ट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे? ऑप्शन है उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ सत्रह या उन्नीस सौ अठारह। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, उन्नीस सौ पंद्रह। नेक्स्ट देखेंगे, अंग्रेजी सरकार में आईसीएस की परीक्षा पास करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी, सत्येंद्र बोस, सुरेंद्र नाथ बनर्जी या इनमें से कोई नहीं।
देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने अंग्रेजी सरकार में आईसीएस यानी इंडियन सिविल सर्विस की परीक्षा पास किए थे। नेक्स्ट देखेंगे, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब और किसने पारित किया? 1878 लॉर्ड लिटन, अठारह सौ उनासी लॉर्ड रिपन, 1890 लॉर्ड मिंटो या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है 1878 में लॉर्ड लिटन लाए थे। ए नंबर ऑप्शन सही है। इसमें जो है भारतीय प्रेस पर जो भी अंग्रेजी के अलावा जो भारतीय भाषाओं में छपता था उस पर बैन लगा दिया गया था। सिर्फ इंग्लिश भाषा वाले पत्र पत्रिकाओं को ही जो है छापने का अधिकार था। नेक्स्ट देखेंगे तो इसका क्या आंसर हो गया? A number option. नेक्स्ट देखेंगे, जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच किस आयोग ने किया? ठक्कर आयोग, हंटर आयोग, साइमन आयोग या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा <clears throat> बी नंबर ऑप्शन सही है, हंटर आयोग। हंटर आयोग ने जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच की, ठीक है। और ये जो जांच किए थे पक्षपात वाला था ये, इसमें जो है अंग्रेज को ही अच्छा ठहराए थे और भारतीयों को गलत, ठीक है। इसके बाद और इसका विरोध हुआ। नेक्स्ट देखेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ हुई? पूना, कोलकाता, अहमदाबाद या मुंबई? देखिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, मुंबई। पहले पूना में प्लानिंग था, लेकिन वहाँ प्लेग की बीमारी उत्पन्न होने की वजह से जगह बदलकर मुंबई जो है इसका शुभारंभ किया गया। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है मुंबई में की गई थी। डी नंबर ऑप्शन सही है, ठीक है। हम लोग जो है ये सभी देख गए। और यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। और कोई बात हो तो कमेंट बॉक्स में हमें बताइए और हमारा वीडियो आपको कैसा लगा ये भी हमको बताइए। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अब अगले न्यू न्यू वीडियो में। इस चैप्टर से हम लोग जल्द ही सब्जेक्टिव प्रश्न जो है लाने वाले हैं, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद।